टेस्टी फूड रेसिपी हब में आप सभी का एक बार फिर स्वागत है। आज हम बना रहे हैं प्रीमिक्स के साथ में गुलाब जामुन। दिवाली का सीज़न है और इस टाइम पर मिठाइयाँ बनाई जाती हैं, तो एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। इंस्टेंट गुलाब जामुन रेसिपी है, बहुत ही टेस्टी बनेगा, इस तरह से बनाएं ज़रूर। तो आइए इसको हम बनाना आपको बताते हैं कैसे बनाया जाता है। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि हर दिन आपको रेसिपी का अपडेट मिलता रहे। यहाँ पे हमने एक स्टील की कढ़ाई ली है और उसमें थोड़ा सा घी ऐड कर दिया है। अब वन टेबल स्पून के अराउंड इसमें घी ऐड कर देंगे और इसके बाद में हमने लगभग वन लीटर पानी इसमें डाल देना है। आपको जितनी कंसिस्टेंसी रखनी है उसके अकॉर्डिंग आपको पानी कम रखना पड़ेगा। अगर कंसिस्टेंसी ज़्यादा चाहिए तो पानी ज़्यादा रखें। तो यहाँ पर हमने पानी लिया वन लीटर, क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा गाढ़ी चाशनी नहीं बना रही हूँ, उसके लिए हमें बहुत ज़्यादा चीनी चाहिए होगी और हमें बहुत ज़्यादा मीठे गुलाब जामुन नहीं बनाने हैं। इसको आपको अच्छे से हीट कर लेना है और इसके साथ ही इसमें चीनी ऐड कर देनी है। तो यहाँ पे लगभग मैं हाफ़ कप से भी कम चीनी यहाँ पे ले रही हूँ और आपको लगे थोड़ा और ऐड करना है तो लगभग आप वन कप चीनी इसमें ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे थोड़ा सा सैफ़रन मैंने ऐड कर दिया है, कुछ स्ट्रैंड्स आप सैफ़रन के यानी कि केसर को आप ऐड कर दीजिए, इससे कलर अच्छा आता है। आप चाहें तो इसमें कलर भी ऐड कर सकते हैं, बट मैं यहाँ पे कलर का सब्सटीट्यूट ऐड कर रही हूँ जो कि है जेगरी पाउडर, क्योंकि हमने हाफ़ कप से भी कम चीनी लिया है और तो हमें थोड़ा स्वीटनेस लाने के लिए और कलर को इन्हेंस करने के लिए हम इसमें गुड़ के पाउडर को हाफ़ कप से भी कम का इस्तेमाल करेंगे। इससे कलर बहुत अच्छा आ जाता है और यहाँ पे आपकी चाशनी भी सिरप की तरह तैयार होगी, ये प्रॉपर चाशनी नहीं है। इसको बॉईल कर लें, अच्छे से हीट हो जाने के बाद में आप इसको साइड कर दें। जैसे कि मैंने आपको बताया कंसिस्टेंसी बहुत मैं ज़्यादा थिन रख रही हूँ उसकी। मुझे एक तार की चाशनी या दो तार की चाशनी यहाँ पे नहीं बनानी है, सिर्फ नॉर्मल सिरप बना रही हूँ ताकि अच्छे से गुलाब जामुन इस इसकी स्वीटनेस को एब्जॉर्ब कर पाएँ। तो इसको हीट कर लेते हैं कुछ देर के लिए। इसको बॉईल होने के लिए छोड़ देते हैं। इसमें हमने कुछ इलायची डाल दी है, आप चाहें तो इलायची पाउडर का यूज़ कर सकते हैं। एक बोल लिया है यहाँ पे हमने, एक मिक्सिंग बोल में यहाँ पे गिट्स का प्रीमिक्स लिया है हमने गुलाब जामुन का। इससे बहुत सॉफ्ट गुलाब जामुन आप घर पे क्विक बना सकते हैं। अगर आप रामपुर से हैं तो ये लासा मार्ट में इजीली अवेलेबल है। ये 200 ग्राम्स का पैकेट है जिसको हमने एक मिक्सिंग बोल में डाल दिया है। इसके बाद को आपको क्या करना है कि इसमें कुछ भी नहीं ऐड करना है, सिर्फ थोड़ा सा घी और दूध के साथ इसको मिक्स कर लेना है। अच्छे से बाइंड, जितना अच्छे से ये बाइंड हो जाएगा उतने अच्छे गुलाब जामुन आपके बनकर तैयार होंगे। ऐसा बिल्कुल नहीं है कि आपको इसको निड नहीं करना है, इसको प्रॉपर नीडिंग की ज़रूरत पड़ती है। जितनी ज़्यादा नीडिंग इसमें होगी उतना ज़्यादा ये सॉफ्ट गुलाब जामुन बन के तैयार होगा। साथ ही साथ इसमें क्रैक्स भी नहीं आएंगे। हल्का गुनगुना दूध लिया है हमने यहाँ पे और इसको हम हाथ से पहले मिक्स कर लेते हैं, फिर हमने यहाँ पे इसको बाइंड करना है।
मिल्क आप अकॉर्डिंगली ऐड करते जाएंगे, जितनी कंसिस्टेंसी है उसके अकॉर्डिंग धीरे धीरे इसमें मिल्क को ऐड करना है। ऐसी ही बहुत सारी रेसिपीज़ हमने अपने चैनल पर शेयर कर रखी हैं, तो प्लीज़ आप सभी रेसिपीज़ को ज़रूर देखें और एंजॉय करें इस दिवाली सारी रेसिपीज़ को। और डेजर्ट की रेसिपीज़ देखने के लिए आप फिर डाइट फॉर you food पर यूट्यूब को सर्च, यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं और सब्सक्राइब कर सकते हैं। वहाँ पर भी बहुत सारी रेसिपीज़ हमने ऑलरेडी शेयर कर रखी हैं। अगर आप नए जुड़े हैं टेस्टी फूड रेसिपी हब से तो Facebook पर भी हमें फॉलो करना बिल्कुल ना भूलें। यहाँ पे हमने इसको बाइंड कर लिया है। अभी मैंने इसकी नीडिंग बहुत अच्छे से नहीं की है, फिर भी इसको नेट करते रहना है। पर हमने इसकी जब नेक्स्ट प्रोसेस पे जाएंगे तब हमने इसको हाथ से बॉल बनाते हुए बहुत अच्छे से प्रेस करना है। अब मैं इसको कुछ देर के लिए सेट होने के लिए रख देती हूँ। आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा घी ऊपर से लगाकर रख सकते हैं। अब मैं एक बोल ले रही हूँ, उसमें यहाँ पे घी रख रही हूँ ताकि जब मैं इसकी बॉल्स बनाऊँ तो आपकी ये बॉल्स ब्रेक ना हो। एक तरफ हमने देख लिया है सिरप अच्छे से बॉईल हो चुका है। देखिए चाशनी की तरह नहीं है, अगर इस पर आप स्पून से उठाएंगे तो ये बिल्कुल सिरप की तरह तैयार हुआ है। ये शुगर सिरप है, ये सिर्फ हमने स्वीटनेस के पर्पज़ से यहाँ पे लिया है। जितनी ज़्यादा गाढ़ी चाशनी होती है उतनी चीनी का अमाउंट उसमें लगता है। हमने एक साइड गैस बंद कर दिया है। अब हम बॉल्स बनाना तैयार करते हैं गुलाब जामुन के लिए। जितनी बड़ी आप बॉल्स बनाना चाहते हैं उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे आप बैटर ले लीजिए। जब आप इसको फ्राई करेंगे तो ये थोड़ा सा फूलेंगी और बाद में सोक करने के बाद भी फूलेंगी, इसलिए बहुत छोटी बॉल्स मैंने यहाँ पे बनाई है। ये नॉर्मल आपके गुलाब जामुन बॉल है, इसको बहुत ज़्यादा प्रेस नहीं किया है मैंने, पर इसको बहुत अच्छे से आप नीड कर लें। आपने देखा होगा इसमें थोड़ा सा क्रैक भी आया हुआ है क्योंकि हमने बहुत ज़्यादा अच्छे से इसकी नीडिंग नहीं की है। अब इस तरह से मैं हाथ से इसको अच्छे से प्रेस करके इसमें दो तीन चिरौंजी डाल देती हूँ। आप चाहें तो किशमिश या फिर इसमें पिस्ता फिल कर सकते हैं। मैं यहाँ पे चिरौंजी को फिल कर रही हूँ, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। इस तरह से हम दोनों हाथों का यूज़ करके बहुत अच्छे से बॉल्स प्रिपेयर कर लेते हैं और सारी बॉल्स को इसी तरह से हम बना लेंगे। एक तरफ हमने कढ़ाई में ऑयल को हीट कर लिया है। अब जो भी ऑयल यूज़ करते हैं उसको हीट कर लीजिए। यहाँ पे हमने रिफाइंड ऑयल का यूज़ किया है। इस तरह से आप जितनी भी बॉल्स प्रिपेयर की हैं उसको डाल दीजिए इसमें और अच्छे से फ्राई कर लीजिए। बीच बीच में आपको स्टर करते रहना है। जितना डार्क कलर आपको चाहिए उतने अच्छे से इसको भून लेना है।
देखिए काफ़ी अच्छा कलर इसका आ गया है। मैं अभी इसको और फ्राई करूँगी। काफ़ी डार्क कलर यहाँ पे आ चुका है। अब मैं इसको निकाल लेती हूँ। इसी तरह से हम सारे गुलाब जामुन को तैयार कर लेंगे। अब जो हमने सिरप तैयार किया है, हम उस सिरप में सारे गुलाब जामुन को डाल देंगे। इसको हम स्टर कर देंगे और लगभग 10 से 15 मिनट के लिए आप इसको छोड़ दीजिए, ज़्यादा टाइम के लिए भी छोड़ सकते हैं। और इसको निकाल कर आप किसी भी प्लेट में या फिर एक डब्बे में स्टोर करके रख सकते हैं। फ्रिज में आप रखेंगे तो ये वन वीक आराम से चल जाते हैं। तो कभी भी अगर बाहर की मिठाई नहीं खाना चाहते हैं तो घर पे इस तरह से आप गुलाब जामुन तैयार करके रख सकते हैं। बहुत टेस्टी रेसिपी बनती है, तो इसको पिस्ता और कुछ आपके नट्स एंड सीड्स के साथ आप सर्व करिए। बहुत टेस्टी रेसिपी है, एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए। और fit diet for you food को भी आप यूट्यूब पर सर्च करके सब्सक्राइब कर सकते हैं। साथ ही साथ टेस्टी फूड रेसिपी हब को भी आप Facebook और यूट्यूब दोनों पर फॉलो एंड सब्सक्राइब ज़रूर करिए। ऐसी ही नई रेसिपीज़ हम रोज़ लेके आते हैं और ट्रेडिशनल रेसिपीज़ भी आपके लिए लाते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी।